आमिर खान के अपने काम के प्रती डेडिकेशन के बारे में जितना कहें उतना कम है। और गजनी के बाद आमिर ने तो जैसे नए स्टांडर्स ही सेट कर दिये हैं। फिर जाहे उनकी एक्टिंग हो या फिर अपने कारेक्टर की लुक पर की गई महनत। वैसे आमिर खान का मानना है कि Impossible is nothing। आमिर खान के बदलते हैस्टाइल ने हमेशा ये सोचने पर मजबूर किया है कि What is आमिर अप टू? अब आमिर अपने हर फिल्म के रिलीस के काफी पहले से ही पबलिक में रिवील करते हैं एक नया हैस्टाइल जो बन जाता है Talk of the Town और ऐसा करके आमिर के आने वाली फिल्म को पबलिसिटी भी अच्छी मिल जाती है अब तो जैसे ये आमिर का स्टाइल बन गया है कि फिल्म के पहले reveal the look of the character in the film आमिर ने इसका latest example दिया फिल्म गजनी की लुक के साथ फिल्म के रिलीस के काफी समय पहले से आमिर की extremely different है स्टाइल ने लोगों का attention grab किया और ये काम कर गई फिल्म के promotion के तौर पर and needless to say कि फिल्म भी साबित हुई जबरदस्थ hit यू तो आमिर पहले कई बार अलग-अलग looks में नज़र आए है लिकिन इस बार आमिर ने सभी को दिया एक धमाकेदार surprise and that was his well-toned body इस perfectionist से perfect body की उमीद शायद ही किसी ने की थी उनके fans को ये नहीं पता था कि गजिनी की अनोखी hairstyle के अलावा आमिर has more to show इस बार आमिर कुछ कदम आगे निकल गए उनकी hairstyle बस create करी रही थी कि आमिर के body cuts ने सभी को चौका दिया और फिल्म को लेकर आमिर की dedication ने कर दिया पूरी industry को stunt ये चौकलेटी लुक बॉइ एक professional bodybuilder की तरह work out करेगा no one was expecting that but then he is Aamir Khan अपने character में उतरने के लिए हर महनत करने को तयार I think anyone can do it I think actually it is something which is inspirational I can understand जब मैं किसी को देखता हूँ सने अपनी physique बनाई है जब मैं Arnold Schwarzenegger को देखता हूँ Tom Cruise या Brad Pitt को देखता हूँ मुझे लगता है हा या मैं भी कर सकता हूँ और ये सच बात है कोई भी कर सकता है आपको उस पे महनत करनी पड़ती है ऐसा कोई काम नहीं है जो इस दुनिया में आप नहीं कर सकते ये hardworking actor भले ही अपनी महनत से कितने ही तीर माल ले but he never gets carried away मुझे लगता था कि यार कैसे मैं करूँगा मैं भी शुरू कर रहा हूँ जब मैंने अपने आपको देखा और आज मैं कंपेर करता हूँ before and after तो मुझे लगता है कैसे किया मैंने उस वक्त मैंने इतने जोश में किया कि मुझे अंदाजानी था लोग मुझे देखे बोलते हैं क्या लग रहा है तो what have you done कैसे manage किया तो उस वक्त मैं उस जोश में था तो I never used to look at myself क्योंकि when you look at yourself and feel now I'm looking good वहाँ आपकी गाड़ी रुख जाती है you cannot go into that mode you have to keep trying harder and try and excel every day और शायद यही वज़ा है कि आमिर हर बार कुछ नया और डिफरेंट करने में सक्सेस्फुल होते हैं अपनी लेटिस सक्सेस से इस amazing actor ने खुद को एक अलग मकाम पर पहुचाया है अपने competitors को भी आमिर ने dedication के मामले में कहीं पीछे छोड़ दिया है वैसे इसके बाद भी आमिर से कुछ नए की expectation तो जरूर है in fact अब तो लोगों को भी इंतिजार रहेगा कि what's next with this complete package of talent और शायद हट कर सोच रखने वाले आमिर ने अब तक कुछ सोच भी लिया होगा अंजली सिंग, Zoom, Mumbai